नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ टेक्नो कंपनी का लेटेस्ट स्मार्टफॉन जो की सस्ते बजट रेंज में लॉंच किया है टेक्नो कंपनी ने वो भी अपनी Spark series में, Tecno अपने Spark series में अभी तक Go 2021, 22, 23, 24 जैसे smartphone को launch कर रहा था, लेकिन अभी जो company ने Tecno Spark Go 1 नाम से launch कर दिया, एक नया 4G smartphone, जिसके करेंगे आज हम unboxing, नजर डालेंगे इसके basic features, look designs, camera पर, देखेंगे कैसा रहता है ये smartphone आपके लिए, तो सबसे पहले हम इसके box packing पर नजर डालें, तो यहाँ पर हमें Tecno की branding देखने को मिलती है, दो camera lens यहाँ पर नजर आ रहे हैं, हाला कि एक camera lens नहीं है, आपको आगे बताऊंगा, नीचे 8GB RAM, 64GB के internal storage को mention किया हुआ है, लेकिन मिलेगी आपको 4GB RAM, यह जो 4GB है वो extend कर सकते हैं आप RAM कुन, और back side में mobile का design दिया गया है, तीन color variant में मिलता आपको यह smartphone, एक color variant में तो यह leather finishing के साथ आता है, नीचे कुछ highlight features जैसे की 120Hz के आपको इसमें display मिलती है, 15W का fast charging support मिलता है, infrared support मिल जाता है, जिसका use remote control के लिए किया जा सकता है, 8GB RAM, और company आपर 4 साल की lag free guarantee भी दे र करते हैं open, तब तक आप भी channel पर first time visit कर रहे हैं, तो subscribe जरूर कर दीजे, क्योंकि ऐसी videos आप के लिए मैं यहाँ पर regular लाता रहता हूं, तो जैसी हमारा box open होता है, सबसे उपर smartphone ही रखा हुआ नजर आता है, और इस पर भी सारी details को mention किया हुआ है, इन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहोंगा, इसे रखते हम फिलाल side में, और अंदर other accessories में आपको मिलेगा एक warranty card, जो है 12 month का, साथी एक techno की user manual guide दी गई है, और इसके बाद phone को सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक flexible transparent silicon का cover दिया गया है, जो की काफी soft है, हाला कि यहाँ पर अगर color थोड 5V 2A की output rating के साथ, phone तो support करेगा 15W का fast charge, लेकिन वो अलग से हमें purchase करना पड़ेगा, USB cable हमें मिलती है, इसमें type A to type C, अब आते हम direct smartphone पर, सबसे पहले तो इस refer को करते हैं अज़ाद, अब निकल की आगया smartphone का front side का look, इस smartphone हाथ में बहुत comfortable, अच्छे से आप इसे carry कर सकते हैं, इसके अलावा punch hold display आपको इसमें मिलती है, और एक pre-applied scratch guard इस पर लगा हुआ है, मुबायल को फटाफट से install करते हैं, तब तक दोस्तो हम इसका back panel देखते हैं, तो plastic polycarbonate body के साथ, विलकुल flat back panel, वो भी matte finishing के साथ आपको मिलेगा दोस्तो, जो की काफी कमाल का लग रहा है, य इस पर कोई finger fin नहीं आते हैं, दोस्तो, ये भी एक plus point है, नीचे टेक्नो spark की branding की गई है, camera medial जो है, वो काफी अलग बनाया है, यूनिक बनाने की कोसिस की गई है, अब ये जो camera का frame है, ये ना अच्छी तरह से गोल है, ना चौकर है दोस्तो, कुछ अजीब टाइप का design बन की कोसिस की गई है, इसके अलावा ये आपको हलका सा उठा हुआ दिखेगा, ये frame और lens भी उठे हुए है, lens पर आपको ring मिल जाती है, थोड़ी बहुत safety के लिए, इसके अलावा यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि दो camera है, लेकिन दोस्तो, मिलेगा आपको एक ही camera, जो है 13 मेगा विक्सल का, और इसके कोई supporter camera यहाँ पर company ने नहीं दिये है, वैसे भी दोस्तो, उनको देने के जुरत भी नहीं रहती, उनका कोई काम ही नहीं होता, बस वो sopies के लिए लगाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो दूसरा lens आपको नजर आ रहा होगा, ये आपको लग connect कर सकते हैं, जो की Bluetooth support करता हो, या remote control support कर लेता हो, LED flashlight आपको इसमें दी गई है, और फ्रेंट में आपको punch hole के अंदर 8 Megawixel का selfie camera दिया गया है, मोबायल के चारो corner rounded, side जो panel है वो विलकुल flat दिया गया है, जहां आपको मिलेगी right side में power on की, यही पर fingerpin sensor भी दिया गया है, फ्लस volume rockers, उपर की side आपको speaker दिया गया, यानि कि आपको dual stereo speaker का support मिल जाता है, अब टेक्नो यह पहली बार नहीं कर रहा है दोस्तों, already टेक्नो इस पार go 2024 हो या 23 हो, उनमें भी आपको dual stereo speaker, DTS sound का support मिल जाता है, left side में हमें नजर आ रही है, इसे open करने पर हमें मिलती है, यह triple card slot के साथ SIM tray जिसमें आप दो SIM card और एक memory card तीनो एक ही बारी में यूज कर सकते हैं, bottom side में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और speakers दिये गए हैं, mobile को तो हमने already boot करके रखा हुआ है, इसकी जो brightness है इसे भी 100% कर लेते हैं, जाला कोई खास bright display तो आपको इसकी नहीं मिलती है, normal सी descent कहूंगा दोस्तो में, display के colors भी आपको descent ही मिलते हैं, बाकी यहाँ पर आप edge और bezels देखे, corner उपर से पतले, नीचे चिन थोड़ी सी जदा आपको नजर आएगी, user interface जो है, इसका scroll अप करते ही, phone में मौझू सभी application हमें यहाँ पर नजर आ जाती है, इसमें जो custom UI दिया गया है, वो go edition के साथ दिया गया है, तो मुझे लगा था कि काफी clean UI दिया जाएगा, लेकिन company यहाँ भी नहीं सुदरने वाली, यह जो falto के bloatware application है, वो यहाँ पर काफी सारे मौजूद हैं, जो कि uninstall तक नहीं होते हैं, दोस्तों, इन्हें तुरंथ disable कर देना चाहिए, दोस्तों, क्योंकि यह background में खुद run करते हैं, notification भेज के आपको ही तंग करते हैं, इसमें आपको 120 Hz का refresh rate मिल जाता है, touch smooth और fast लग रहा है, दोस्तों, डिस्प्ले साइज की बात करें, तो 6.67 इंच की आपको इसमें HD plus IPS LCD दी गई है, जिसका aspect ratio 229, screen resolution 720 x 1600 pixel का और pixel density 263 ppi की मिलती है, screen to body ratio 90% का दिया ग i5-54 की rating मिलती है, तो हलके फुल के जो पानी के छीटे होते हैं, गलती से कभी गिर जाए phone में, या बारसात में कभी थोड़ा बहुत भीग भी जाओ, तो phone सर्वाइफ कर सकता है, चलिए दोस्तों, इसका weight भी चक्कल लेते हैं, तो इसका weight निकल की आता है 189 gram, इसके अंद section में, जो सबसे उपर है, इसे हम open करें, तो high OS मिलता है हमें, इसमें जिसका version है 14.0.1, device name, model name को mention किया है, android 14 पे run कर रहा है, ये smartphone दोस्तों, हाला कि android 15 का update आता है या नहीं आता, company ने ऐसा कुछ भी mention नहीं किया है, दो साल के security update देगी, company ने ये दावा किया है, इसके अलाव G5615 का दिया गया है, जो based है, 12NM के fabrication पर, Mali G57 के graphic आपको इसमें मिलते हैं, इसके अलावा आपको 4GV RAM दिख रही होगी इसमें, और 4GV expandable RAM, RAM पर click करोगे तो तब जाके आपको option दिखेगा, यहाँ पर mem fusion को, आपने mem fusion को on कर देना, इसके बार सेट virtual RAM में जाके, जितना RAM आ दिया गया है, आप चाहो तो expandable memory को 1TB भी बढ़ा सकते हैं, storage type eMMC 5.1 का RAM type LPDDR4X दिया गया है, इसके अलावा आपको 5000MH की बैटरी, screen resolution को mention किया है, यहाँ पर, आप दोस्तों इस smartphone का हम camera open कर लेते हैं, camera quality ठीक टाक, descent camera आपको इसमें मिल जाता है, जिसके color भी काफी quality भी अच्छी है, price को देखा जाए, तो 7500,000 पे से कम कीमत का है, यह smartphone और इसका जो camera है, वो ठीक ठाक लगा, जिसमें आपको 4X तक का zoom support भी मिल जाता है, इसके अलावा आप अगर video suit करते हो, तो 1080p और 720p का support मिलता है, यानि कि full HD और HD में आप video recording कर सकते हो, 30fps पर, camera के अधर features देखें, तो AI cam, beauty mode, potted mode, mode setting में आपको time lapse, dual view video mode का option भी इस range के अंदर आपको इस phone में मिल जाता है, यानि कि दोस्तों, अगर आप इसमें click करोगे, तो आपका front और rear camera एक साथ open हो जाएगा, एक साथ work करेगा, और ऐसे में आप video recording करोगे, तो काफी अच्छी video आप record कर सकते हो, जिसमें आपका face भी आएगा, और आप जो दिखाना चाते हो, वो भी एक साथ आजाएगा, और status पर आप डाल सकते हैं, बाकी panorama, air shot और pro mode जैसे option आपको इसमें दिये गए हैं, वहीं पर जो front camera है, वो भी ठीठा, 8 Megavixel का है, और बढ़िया clarity आजाती है, front selfie camera से, हलका full क zoom support भी front camera में दिया गया है, तो overall देखा जाए, तो smartphone तो काफी कमाल का है, लेकिन इसका price भी जान लेते हैं, price कितना कमाल का है, दोस्तो, Amazon इस phone को sale कर रहा है, और वहाँ पर आपको ये smartphone 7,299 रुपे में मिलेगा, हाला कि अगर आप bank offer यूज करते हो, तो थोड़ा बहुत discount आ आप इसे purchase कर सकते हो, sale के अंदर इसका price ड्रॉप होगा या नहीं होगा, अभी कुछ भी confirm नहीं है, हो सकता है, 7,000 रुपे तक इसका price आ जाए, फिर भी दोस्तो, अगर 7,000 रुपे में भी आप इसे purchase करते हो, या 7,300 रुपे में भी purchase करते हो, तो mobile फुल फैसा वसूल लग camera medial विल्कुल वैसा ही बनाया गया है, इसके अलावा दोस्तो, 5000 इमेच की बैटरी इसमें मिलती है, और punch hole display के साथ आता है, ये smartphone, नहीं तो जो इनसे बड़े brand है, वो तो अभी drop notch पे अटके हुए हैं, और 90 Hz का जादे से refresh rate देंगे दोस्तो, बाकी storage थोड़ा सा बढ़ा द smartphone, क्या आप इस smartphone को purchase करना चाओगे, आसा करता हूँ, मेरे द्वारदी की जानकारी, आप सभी के जरूर कुछ ने कुछ काम आएगी, जिससे आपको एक नया smartphone purchase करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ, चैनल को subscribe, वीडियो क like जरूर कर देना, हम मिलते हैं अगली वीडियो में